हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग एकदम स्वस्थ और मस्त होंगे। स्वागत है आपका मेरे channel JMD family blog में। ये मैं बैठी हूँ सुबह का नाश्ता लेके, नहाना धोना पूजा हो गया है। नाश्ते में मैंने लिया है गूंद के लड्डू, एक गिलास दूध और टीवी का रिमोट। अभी मैं नाश्ता कर रही हूँ तो फटाफट मैं खा लेती हूँ लड्डू, क्योंकि गूंद के लड्डू हमने सर्दियों में खाने के लिए स्पेशली बनाए हैं और ये बहुत हेल्दी और बहुत टेस्टी होते हैं। और मैंने नाश्ता करने के बाद एक घंटे बाद करीब मैं चाय लेके बैठी हूँ, क्योंकि कुछ भी खा लो ना, जब तक चाय ना पियो तब तक कुछ कसर रह जाती है। तो मैं लेके आई हूँ चाय, प्लेन भुजिया और मटर वाली नमकीन, जो मैदे वाली नमकीन थी वो नमकीन ये लेके आई हूँ मैं। या तो मैं चाय लड्डू खाने से पहले पीती हूँ या लड्डू खाने के बाद, पर चाय पीती हूँ। पर आजकल घर में सबने चाय पीनी बंद कर रखी है, सब लोग सुबह की चाय की जगह गूंद के लड्डू और दूध लेते हैं, बट मुझे तो चाहिए चाहिए, मुझे चाय का नशा है और किस किस को है वो कमेंट करके बताएँ। तो चाय नाश्ता हो गया, अभी मैं आई हूँ किचन में और किचन में मैं बनाने जा रही हूँ, पहले तो मैं चटनी बनाने जा रही हूँ हरी मिर्च की। हरी मिर्च, ढेर सारा धनिया, लहसुन और थोड़ा और थोड़ा सा अदरक और नमक डाल के इसकी मैं हरी वाली चटनी पीस लेती हूँ, क्योंकि जो मैं बनाने जा रही हूँ उसमें चटनी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो मैं चटनी डाल लेती हूँ, जार में रख लेती हूँ, सॉरी चटनी नहीं, मतलब धनिया, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, नमक ये सब डाल के मैंने जार में इकट्ठा कर लिया है। और इसकी हम बनाएंगे ग्रीन वाली चटनी, तीखी तीखी वाली, बहुत अच्छी लगती है। सर्दियों में ये चटनी खाने का एक मज़ा ही अलग होता है। और मैं मिक्सर बहुत कम यूज़ करती हूँ, क्योंकि इसमें मुझे ये जूसर हटाना और ये मिक्सर लगाना फिर वापस इसमें रखना बहुत झमेला लगता है, लेकिन कभी-कभी निकालती हूँ ज़रूरत पड़ने पर। अभी ये देखिए मेरी ग्रीन वाली चटनी बनके एकदम रेडी है, परफेक्ट, बहुत अच्छी। इसका कलर देखकर ही मन खुश हो जाता है, इतना सुंदर लग रहा था। तो मैं चटनी खाली कर लेती हूँ। और यकीन मानिए जब भी मतलब मैं इस तरह की चटनी बनाती हूँ ना, तो मेरा मन करता है पकौड़े खाने का। <laughs> आप लोगों का भी करता होगा। जब भी मतलब इस तरह की चटनी वगैरह घर में होती है ना, तो मेरा मन करता है आलू के चिप्स बना के छान ले और उसमें डिप कर करके इसको खा और चाय बना ले और कुछ ना कर, बस मज़ा आ जाए फिर तो। और ख़ासकर जब सर्दी का टाइम हो, बारिश का टाइम हो, उस टाइम तो और भी मज़ा आ जाता है। पर मैं कुछ स्पेशल बना रही हूँ, क्या बना रही हूँ वो मैं भी आपको थोड़ा सा रुक के बनाती हूँ। ये मैंने जीरा लिया है एक चम्मच, तवा गरम करके हम एक चम्मच जीरे को भून लेंगे। इतनी जीरे की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी सी की ज़रूरत है, बस मैं ये भून रही हूँ, एक्स्ट्रा पड़ा रहेगा और चीज़ों में काम आ जाएगा। जीरा तो हमेशा ही काम आता है, रायते में या और किसी चीज़ में डालने के लिए, बहुत सारी चीज़ों में काम आता है। तो मैंने जीरे को खूब अच्छे से भून लिया और इसे चकले बेलन पे ही रख के मैं इसको एकदम अच्छे से पाउडर कर लूँगी। आप चाहो तो मिक्सी में भी कर सकते हो। ये मैंने लिया है पापड़ी, जो मैदे से मैंने पापड़ी बनाई थी वो पापड़ी आज मैं बना रही हूँ चाट पापड़ी। चाट पापड़ी बनाने के लिए ये पापड़ी लिया है, मीठी वाली चटनी, हरी वाली चटनी, दही, काला नमक, भुना हुआ जीरा, भुजिया और काली मिर्च पाउडर, इतनी सारी चीज़ें ली हैं। इन सब को थोड़ा-थोड़ा एक बाई लेयर बाई लेयर लगाए जाएंगे। सबसे पहले मैंने मीठी चटनी लगाई, फिर मैंने तीखी चटनी लगा दी है, फिर इसके ऊपर दही लगा देंगे थोड़ा सा, उसके बाद भुना हुआ जीरा, काला नमक और भुजिया, ये सब डाल के इसको अच्छे से डेकोरेट कर लेंगे। काला नमक छिड़क देंगे ऊपर से। और हाँ, यहाँ हम अनार के दाने भी डाल सकते हैं, वो बहुत अच्छे भी लगते हैं दिखने में भी और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। ये मैं काला नमक डाल रही हूँ हल्का हल्का। वैसे नमक है इसमें, लेकिन फिर भी दही वही डालने से हल्का सा नमक हल्का हो जाता है, तो इस काले नमक का जो टेस्ट आता है वो बहुत अच्छा होता है। उसके बाद मैंने भुना हुआ जीरा डाल दिया है। है, अनार के दाने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, पर अनार आज था नहीं घर में तो मैंने मंगाया भी नहीं। चलो आज ऐसे ही चाट पापड़ी खा लेते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और किसको किसको चाट पापड़ी पसंद है प्लीज़ आप कमेंट करके बताइएगा मुझे। और आई होप आप सबको मेरी ये चाट पापड़ी वाली रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि जब हम लोग सुबह सुबह ना आजकल नाश्ते में कुछ बनता नहीं है, ज़्यादातर सबको यही खाने को मिलता है, बस गूंद के लड्डू और दूध। तो कुछ फीका फीका हो गया था, तो मेरा चटपटा खाने का मन कर रहा था, तो मैंने सोचा चलो आज चाट पापड़ी बनाते हैं। और ये वैसे ये पापड़ी मैंने यही सोच के निकाल के रखी थी कि एक दिन चाट पापड़ी बनाऊंगी, पर आज बनाऊंगी ये नहीं सोचा था। तो चलिए ये रेडी हो गया, आप लोग खा लीजिए और देख लीजिए कितना सुंदर लग रहा है। जितना सुंदर दिखने में है ना, उतना ही टेस्टी करारा चटपटा खाने में भी है। और मैंने भी खाया, बच्चों ने भी खाया, सब लोग को मज़ा आ गया खा के, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें और वीडियो पसंद आए तो कमेंट किया कीजिए यार प्लीज़। तो सबने ये चाट पापड़ी खा लिया है और अब मैं आ गई हूँ बर्तन धोने, क्योंकि दिन में दस बार तो बर्तन धोने पड़ते हैं। चाय पिया है तो बर्तन धो, कुछ बनाया है तो बर्तन धो, किचन साफ़ करो बर्तन धो, किचन साफ़ करो बर्तन धो, ये सारे दिन का काम हो जाता है। और दिन भर मैं इन्हीं में लगी रहती हूँ, चकपक चकपक करते सारे दिन बर्तन धोना। बर्तन वगैरह धो के दोपहर हो गया है। अब मैं आई हूँ किचन में और मैं बनाने जा रही हूँ खाना। खाने में आज बनाऊँगी मैं खिचड़ी। खिचड़ी मैं क्यों बना रही हूँ, क्योंकि जब खिचड़ी थी ना, जब सकरात था हमारे यहाँ, मतलब चौदह जनवरी को जब सकरात मनाई जाती है तो खिचड़ी बनाया जाता है। और मैंने उस दिन खिचड़ी नहीं बनाई थी क्योंकि हमारे यहाँ एक साल तक कोई फेस्टिवल नहीं मनाया जाता। जब किसी की डेथ हो जाती है तो कोई फेस्टिवल मनाना नहीं था मुझे, ना ही मैंने चौथ मनाई है, ना ही मैंने खिचड़ी मनाई है, कुछ नहीं बनाया है। अभी मैं तिल के लड्डू बनाने बाकी है, वो मैं बनाऊँगी। फिलहाल मैं खिचड़ी कैसे बना रही हूँ, खिचड़ी में मैंने अदरक डाला है, ढेर सारा अदरक कूट के, करीब दो तीन इंच का अदरक का टुकड़ा था, उसको मैंने कूट के डाल दिया, नमक डाल दिया और कुछ नहीं डाला, गैस चालू कर दिया। और इसमें मैंने डाला है मटर, ये आधा किलो मटर था, उसमें से छील के मैंने आधा निकाल लिया, आधा मटर मैंने इसमें डाल दिया, आधा मटर रख लिया मैंने सब्जी में डालने के लिए। एक गिलास चावल लिया है मैंने, आधा गिलास मैंने उड़द का दाल लिया है, ये बिना छिलके वाली उड़द की दाल है। और ये उड़द वाली खिचड़ी जो है पूरे साल में बस मैं एक ही बार बनाती खाती हूँ, वो है सकरात वाले दिन पर। इस बार मैंने सकरात वाले दिन नहीं बनाया तो अभी बना लिया। तो ये चावल और उड़द मैंने धुल के रख दिया। इधर मैं सब्ज़ी की तैयारी कर लेती हूँ, क्योंकि इस खिचड़ी में कुछ और नहीं जाता तो प्लेन खिचड़ी अच्छी नहीं लगती। तो मैंने इसमें हल्दी, नमक और हरा मटर डाल के रख दिया था, अदरक कूट के उबलने के लिए। जब पानी में उबाल आ गया तब मैंने इसमें चावल और उड़द की दाल धुल के डाल दिया है और इसकी हम दो सीटी लगा लेंगे। तो मैंने इसको दूसरे गैस पे रख दिया। इस गैस पे मैं रख देती हूँ कढ़ाई, इसमें मैं बना लेती हूँ सब्ज़ी। सब्ज़ी बना रही हूँ मैं आलू, गोभी, मटर, टमाटर की।
तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई में तेल डाला और तेल को गर्म होने दिया और जैसे ही मतलब तेल गर्म हो गया ना तो सबसे पहले मैंने इसमें पापड़ तल लिया है, क्योंकि खिचड़ी के साथ पापड़ खाने का मज़ा ही अलग होता है। तो बाद में मैं अलग बर्तन फंसा के कढ़ाई में या बर्तन में तेल डालूँगी तो मुझे ठीक नहीं लग रहा था, तो मैंने एक साथ काम निपटाया। या पापड़ को टुकड़े करके तल लिया और उसके बाद मैंने कढ़ाई में जो तेल था उसी में हींग डाल दिया। हींग जैसे ही थोड़ा सा चटक लिया तो मैंने इसमें गोभी डाल दी। गोभी को हल्का सा भुनने के बाद तुरंत मैंने इसमें आलू ऐड किया और आलू को भी आलू गोभी इन सबको बहुत अच्छे से एकदम गोल्डन होने तक खूब अच्छे से तल लेंगे। ये ग्लास में मैंने लहसुन कूटा है, इसमें नमक डाला है, उसके बाद मैंने इसमें मसाला ऐड किया है। मसाले में हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, गरम मसाला, इसका मैं पेस्ट बना लूँगी। आप लोग जानते हैं लगभग कि मैं हमेशा इसी तरह मसाला डालती हूँ। मुझे मतलब एक पता नहीं वहम है क्या है, मुझे इस तरह अच्छा लगता है मसाले में एक अच्छा सा टेस्ट आता है, जैसे घर के पिसे हुए मसाले में जो टेस्ट आता है वैसा टेस्ट आने लगता है। तो मैं इसलिए इसको अक्सर ऐसे ही करती हूँ। तो ये बहुत अच्छी खुशबू देती है। और आलू और मटर को सॉरी आलू गोभी को धीमी धीमी आंच पे मैंने 10 मिनट तक खूब अच्छे से तल लिया है और ये एकदम सुंदर गोल्डन कलर के हो गए हैं, तो मैंने इनको निकाल लिया है। उसके बाद इसमें तेल कम था, वैसे था अभी तो थोड़ा तेल था, पर थोड़ा तेल मैंने और ऐड कर लिया। और जब ये तेल गर्म हो गया तब मैंने इसमें जीरा डाल दिया और जब जीरा खूब अच्छे से चटक लिया तब मैंने इसमें प्याज और हरी मिर्च डाला है और इनको भी हम बहुत अच्छे से भून लेंगे। देखिए मैं जल्दी जल्दी इसलिए दिखाती हूँ क्योंकि अगर आराम से भूनते हुए दिखाऊंगी तो बहुत टाइम हो जाएगा। तो हरा प्याज और मिर्च एकदम भून के गोल्डन हो गया था, सॉरी हरा प्याज नहीं, प्याज और हरी मिर्च भून के गोल्डन हो गया था। तब मैंने इसमें मसाला ऐड किया और मसाले को भी बहुत अच्छे से भुना, तब तक भुना जब तक कढ़ाई से मसाला मतलब तेल अलग ना होने लगे, कढ़ाई में चिपकना ना छोड़ दे तब तक भुना। उसके बाद मैंने इसमें टमाटर ऐड किया। टमाटर डालने के बाद नमक डाल के चला के इसको ढक दिया था पाँच मिनट के लिए। टमाटर भी एकदम गल के अच्छी सी ग्रेवी बन गई थी। उसके बाद मैंने इसमें मटर ऐड किया। मटर को भी चला के मैंने पाँच मिनट के लिए ढक दिया था। ढक के जब ये भी खूब अच्छे से पक गया इसके अंदर, तब मैंने इसमें जो आलू गोभी तल के रखा था उसको डाला, उनको भी मिला के बहुत अच्छे से चला के फिर हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी आप अपने हिसाब से डाल लीजिए, जितना कम ज़्यादा आपको पसंद हो, जैसी ग्रेवी आप लोग खाते हो उस हिसाब से डाल लीजिएगा। मैंने अपने हिसाब से, अपने फैमिली के हिसाब से डाल दिया जैसा हमको पसंद है। और मैंने सब्ज़ी ढक दिया वहाँ बनने के लिए। ये कपड़े मैंने कल धोए थे, बहुत ज़्यादा कपड़े थे, तो ये कपड़े मैं उतार लेती हूँ। ये कल के धोए हैं, अभी दोपहर हो चुकी है, तो ये कल से यहीं सूख रहे थे और अच्छे से सूख गए हैं ये कपड़े। तो आज बहुत दिनों के बाद, मतलब दो दिन हो गया, हमारे यहाँ बहुत अच्छी धूप निकल रही। ये साड़ी मैंने छत पे डाल दी थी क्योंकि नीचे इतनी जगह नहीं थी, तो मैंने साड़ी ऊपर डाल दी। साड़ी सीधी डालने से फ़ायदा होता है, इसमें सिकुड़न नहीं आती। तो मैं ऊपर से कपड़े भी उतार लाई, आंगन से भी कपड़े उतार लिए और ये कपड़े मैंने कुर्सी पर रख दिए। अभी इसको बाद में तह करूँगी या जो आयन करना है वो बाद में करूँगी, क्योंकि अभी सब्ज़ी पक रही थी तो मुझे साथ के साथ किचन का भी काम देखना था। तो सब्ज़ी बन चुकी थी, इसमें मैंने धनिया ऐड कर दिया और इसको ढक के छोड़ दिया। तो हमारा खाना सारा बन गया। यहाँ मैंने खिचड़ी में घी और हींग का तड़का लगाया था, वो मुझसे स्किप हो गया था। मैंने कलछी में घी रख दिया, घी गर्म हो गया तो मैंने इसमें हींग डाल दिया था और इसका ही तड़का लगाया।
एकदम सिंपल सी खिचड़ी बनाई है। ये हमारे यहाँ हमेशा हर साल बनती है, लेकिन इस बार मैं लेट बना रही हूँ। अभी मेरा मन कर रहा था खाने का तो मैंने बना लिया। तो लीजिए मेरा खाना तैयार हो गया। खिचड़ी के चार यार, घी, दही, पापड़, अचार। मेरी मम्मी कहती हैं ये खिचड़ी के चार यार हैं, इनके बिना खिचड़ी बेकार है। तो मैंने खिचड़ी के साथ नींबू का अचार लिया है, दही लिया है, घी लिया है और पापड़ भी लिया है। तो आप सब भी आ जाइए और इंजॉय कीजिए हमारे साथ दही पापड़, खिचड़ी, अचार, इन चारों यार के साथ। आई होप आप सबको भी पता होगा, बहुत से लोगों को पता होगा, लेकिन जिन्हें नहीं पता है उन्हें पता चल जाएगा कि यूपी में ये बनता ही बनता है। तो खाने पीने के बाद मैंने बर्तन धोया और बर्तन धोने के बाद ये जो कपड़े उतार के लाई हूँ ना, ये बेहिसाब कपड़े हो गए हैं। तो मैं ये कपड़े तह कर रही हूँ। कमरे में धूप आती है, दोनों कमरे में बहुत अच्छी धूप आती है सुबह सुबह। तो ये देखिए कितनी अच्छी धूप आ रही थी। फिर मैंने सोचा चलो खाना पीना हो गया है तो मैं ये कपड़े तय कर देती हूँ, वरना ये कपड़े यहाँ पड़े रहते हैं तो अच्छा नहीं लगता, टेंशन लगी रहती है, कपड़े पड़े हैं कपड़े पड़े हैं, तो पहले इनको निपटा दे। तो ये दिन भर का काम हो जाता है। लेकिन आजकल मैं दो तीन दिन में करके कपड़े धो रही धोती हूँ। अभी मैं कपड़े तह करके जाके कमरे में लेटी ही थी कि दीपक आ गया। ये नहीं लेटी नहीं, सॉरी <laughs> लेटी नहीं, मैं फाल लगाने बैठ गई थी। मैंने सोचा चलो मैं फाल लगा लेती हूँ। दीपक आया, बोले मम्मी चाय बना लीजिए, चाय पीने का मन है। दीपक आज मैं बहुत देर से काम लगी हूँ और अब बीच में फाल छोड़ूंगी तो छूट जाएगा, फिर मेरा फाल लग नहीं पाएगा। तुम एक काम करो, तुम खुद ही चाय बना लो। बोलो ठीक है कोई बात नहीं। ये ऐसा मेरे साथ अक्सर होता है कि मतलब जब भी मैं फाल कोई भी काम अगर छोड़ देती हूँ तो वो छूट जाता है। आई होप आप सबके साथ भी होता होगा, अगर करो तो हो जाता है। लेकिन आज दीपक आपके सामने पहली बार कैमरे पर चाय बना रहा है, तो वो कैमरा लेके आया है अपने साथ कमरे में और किचन में, और वो चाय बना रहा है। पहले उसने दूध पानी रखा, जैसे मैं बनाती हूँ सेम वैसे ही वो करता है। एक गिलास दूध एक गिलास पानी रखा, इसमें तीन लोगों के लिए अच्छी चाय बन जाती है। अदरक डाला, चीनी, चाय पत्ती डाली, दो चम्मच चीनी ही डालती हूँ मैं, क्योंकि मैं हल्की मतलब बहुत फीका फीका चाय पीती हूँ। तो उसी हिसाब से उसने उसी मेथड से बहुत अच्छे से चाय बनाया, एकदम मेरी टूका पी। इस गैस चूल्हे का जो प्लेट था वो मतलब उसके ऊपर खिचड़ी का पानी निकल गया था, तो मैंने धुल रखा है बर्तन, तो वो टोकरे में बाहर पड़ा है पानी सूखने के लिए, बाहर ही टोकरा रखा है मैंने। अभी तक किचन में मैंने बर्तन रखा नहीं तो इसमें लगाया नहीं है, इसलिए आपको खाली खाली दिख रहा है। और ये दीपक ने चाय बना ली और ये देखिए एकदम परफेक्ट तीन कप चाय बनी है। इसने प्लेट में भुजिया और नम बिस्किट भी लगा लिया हम सब के लिए। हम लोग कभी मतलब खाली चाय नहीं पीते, आदत ही नहीं है खाली चाय हमको पीने की। तो मैं यहाँ फाल लगा रही थी और दीपक यहाँ चाय लेके आया है। तो मैंने उसे कहा कि आप भी बैठो, बोला अच्छा रुको आप पकड़ लीजिए, मैं बैठता हूँ आराम से। तो मैंने कैमरा भी बुलाया आप सबके लिए कि भाई आप सब भी आ जाइए, लीजिए नमकीन और दीपक के हाथ की चाय पी लीजिए। तो मैंने फटाफट चाय पी के, मेरा ये फाल बीच में रुका हुआ था, मुझे ये कंप्लीट करना था, अगर ये बीच में छूट जाता तो छूट जाता।
तो मैंने फाल को मतलब कच्चा कर रखा था, तो ये मैं जो कच्चे वाले धागे हैं इसके ये निकाल के फेंक देती हूँ। और शाम भी हो गई है तो मैं फटाफट अब इसको तह कर देती हूँ। रात नहीं हुई है, बस शाम होने लगी है। अभी दिया बत्ती भी करनी है मुझे, दिया बत्ती करूँगी, हाथ मुँह धोऊँगी, दिया बत्ती करूँगी। बहुत सच्ची सर्दियों के दिनों में छोटे से दिन होते हैं, पूरे दिन का काम होता है, लेकिन गर्मी से तो अच्छा है। गर्मी में तो गर्मी के मारे कुछ करने का मन नहीं करता, बस पंखा कूलर लेके फिक्स बैठे रहो, कहीं मत हिलो, तो उससे तो अच्छा रहता है, कुछ भी बना लो खा लो तो ठीक रहता है। है अब हो गई है शाम। शाम को आई हूँ मैं किचन में, किचन में बनाने जा रही हूँ मैं रोटी। आज मैं डिनर में सिर्फ रोटी बना रही हूँ, क्योंकि दोपहर में जो सब्ज़ी बनाई थी मैंने उसमें ढेर सारी सब्ज़ी बची हुई है और खिचड़ी बची हुई है, तो इसलिए मैं सिर्फ रोटी ही बनाऊँगी डिनर में। दूध गर्म कर लेंगे और कुछ नहीं है, तो इसी से काम चल जाएगा। देखिए जो खाना बच जाता है वो हम यूज़ कर लेते हैं, ऐसा नहीं है कि जो बच गया वो फेंक देंगे, ताज़ा बनाएंगे। देखिए इतनी सारी सब्ज़ी पड़ी है और इतनी सारी खिचड़ी है, तो मैंने थोड़ा ही आटा लगाया है, थोड़ी रोटी बनाई है, ज़्यादा रोटी नहीं बनाऊंगी। और जो बच जाता है वो सब मिला जुला के खा लेते हैं। ना तो मेरे हस्बैंड नखरे करते हैं कि नहीं मुझे नहीं खाना, ना ही बच्चे करते हैं। और कई बार एक आधी रोटी होती है, एक दो रोटी है, तो मैं सोचूंगी चलो मैं ही ठंडी रोटी खा लेती हूँ, बाकी इन सबको ताज़ा। तो ये बहुत गुस्सा करते हैं, ये गलत बात है। रोटी बची है तो सबको एक एक दे दो, कोई ज़रूरी नहीं है कि तुमने बनाया है तो तुम्हारी ज़िम्मेदारी है उसको अलग से तुम ही खाओ। ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है कि मतलब कभी ये नहीं कहते कि तुमने बनाया है ज़्यादा तो तुम ही खाओ, नहीं, सब लोग मिल बांट के खा लेते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मतलब बचा हुआ है सब्जी और खिचड़ी, तो हम यही सब गर्म करके मिला जुला के खा लेंगे। आज का हमारा डिनर इसी में हो जाएगा। आई होप आप सब ऐसा करते होंगे, अगर नहीं करते हैं तो प्लीज़ कर लिया कीजिए। अनाज को वेस्ट मत किया कीजिए, बहुत मुश्किल से किसान अनाज उगाते हैं। तो लीजिए गर्मा गर्म एकदम फुलके बन के तैयार हो गए हैं, हेल्दी और टेस्टी फुलके। घर की रोटियों की बात अलग है, हम बाहर जाके कहीं कुछ भी खा के आ जाए ना, लेकिन जब तक मैं घर की दाल रोटी, सब्जी रोटी, लस्सी रोटी नहीं खा लेती हूँ ना, तब तक मुझे तसल्ली नहीं होता। तो मेरा पूरा खाना बन के रेडी हो गया है। अभी मैं पापड़ सेक लेती हूँ डिनर के लिए, क्योंकि खिचड़ी बची हुई है तो थोड़ा सा पापड़ वगैरह हो तो अच्छा लगता है। और मुझे मतलब ये भुने हुए पापड़ ज़्यादा अच्छे लगते हैं।
लीजिए दोस्तों, पूरा डिनर रेडी है। खिचड़ी है, शाम की सब्जी है, नींबू का अचार है, पापड़ है, हरी चटनी है और रोटी है। और यही हमारा आज का डिनर है। आई होप आप सबको पसंद आएगा। तो डिनर करके फिर मिलती हूँ।
लीजिए दोस्तों हमारा डिनर भी हो गया। अब मैं बर्तन साफ़ कर लेती हूँ, रात हो गई है। रात में सब कुछ करना अच्छा लगता है, लेकिन ठंड में आके बाहर बर्तन धोना बड़ा बेकार का काम लगता है। सिर्फ सर्दियों में, गर्मियों में नहीं, गर्मियों में मज़ा आता है बैठ के आराम से पानी में कपड़े धोना, बर्तन धोना बहुत अच्छा लगता है। किचन में बल्कि रोटी बनाने का मन नहीं करता है जब गर्मी होती है, लेकिन आजकल तो सर्दियों में बहुत मज़ा आता है किचन में। आई होप तो मेरा मतलब सारा काम हो गया है, डिनर, खाना पीना, साफ सफाई, बर्तन सब हो गया है। तो अब मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सबको वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा। बाय।